Kaiju number 8 episode 3। तो लास्ट एपिसोड के अंदर हमने देखा था कि हिकारू अपने सूट की पावर को शो ऑफ कर रही थी काफका के सामने। वो काफका की कार को उठाकर दूर फेंक देती है। तो ये एपिसोड वहीं से स्टार्ट होता है। तो किकारू उसकी कार को दूर फेंक देती है, लेकिन काफका जाता है अपनी कार के पास एंड उसको उठाकर सीधा रख देता है। ये देखकर भाई साहब किकारू हो चुकी है बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज एंड वो काफका को बोलती है क्या तुम भी सूट की पावर को यूज कर रहे हो? लेकिन काफका ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा था। काफका जो है अपने ट्रक को उठाकर सीधा रख देता है एंड किकारू के सामने अपना नाम जोर से चिल्लाता है कि भाई साहब मेरा नाम काफका है, याद रखना। एंड किकारू वहां से फिर चली जाती है। उसके बाद रीनो आता है, काफका के ऊपर जोर से चिल्लाता है क्योंकि उसको पता चल गया था कि काफका ने भाई साहब अपनी काइजू की पावर्स को यूज किया है एंड उसने ऐसा ही करा था। पर वो बोलता है कि मैंने उतनी पावर यूज करी थी जिससे उसे ज्यादा शक ना हो एंड मैंने सिर्फ अपना हाथ ही ट्रांसफॉर्म करा था। लेकिन रेनो उसको बोलता है कि अगर तुमने ऐसा दोबारा कुछ करा ना तो मैं तुम्हें छोड़ कर चला जाऊंगा। काफका उसको बोलता है हाँ हाँ मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा। एंड उसके बाद वो अपने मेन एग्जाम की तरफ चले जाते हैं। तो एग्जाम के दो टेस्ट होते हैं, एक फिजिकल टेस्ट एंड एक एप्टीट्यूड टेस्ट। सबसे पहले फिजिकल टेस्ट स्टार्ट होता है। इसके अंदर अलग अलग तरह की फिजिकल एक्सरसाइज कराई गई थी एंड उन एक्सरसाइजेस के अंदर तुम किस तरह से परफॉर्म करते हो उसके बेसिस पे अलग अलग लोगों को पॉइंट्स मिले थे। एंड जो हमारा काफका होता है वो तो बहुत ही गंदा परफॉर्म करता है, वो सबसे लास्ट आता है हर एक चीज में। एंड उसकी जो रैंक होती है वो होती है 219 आउट ऑफ 225 एंड किकारू की रैंक होती है 5th number पे, काफका से तो बहुत ही ज्यादा। एंड काफका अपनी रैंक को देखकर बहुत ज्यादा उदास हो जाता है। लेकिन उसके बाद फिर रेनो आता है एंड वो बोलता है कि उदास मत हो, अभी एक और राउंड बाकी है जो कि है एप्टीट्यूड टेस्ट। खैर उसके बाद जो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है ना उसके सामने सब पहुंच जाते हैं, एप्टीट्यूड टेस्ट स्टार्ट होता है। इस टेस्ट के अंदर लोगों को क्या करना है कि कुछ योंजू एंड काइजू पकड़े हुए हैं, उन लोगों को मारना है। जो जितने अच्छे तरीके से उसको मार पाएगा उसकी एबिलिटीज को उसी प्रकार से जज किया जाएगा। एंड उनको मारने के लिए उनको एक स्पेशल सूट दिया जाता है जिसे बोलते हैं डिफेंस फोर्स काइजू सूट। ये सूट ना काइजू के मटेरियल से ही बना हुआ होता है, इसलिए वो बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। इस सूट को जो भी पहनता है ना उसकी कॉम्बैट पावर को ये बहुत ही ज्यादा इनहांस कर देता है। सिंपल शब्दों में आप ये जान लीजिए कि इस सूट को पहनने के बाद आपकी जो फिजिकल स्ट्रेंथ होती है वो बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन ये पावर कितनी ज्यादा बढ़ेगी डिपेंड करता है उसको पहनने वाले व्यक्ति पे कि वो व्यक्ति इस सूट की पावर को कितना यूज करने के कैपेबल है। वेल अगर वो 10% से ऊपर इस पावर को यूज कर पाता है ना तो वो बहुत ही अच्छे कैटेगरी के अंदर आता है। एंड अगर बात करें किकारू की तो वो तो 46% तक यूज कर लेती है एंड रेनू कर पाता है 8% एंड हमारा काफका बेचारा कर पाता है 0%। जी हाँ 0, वो सबसे कम परसेंट कर पाता है। इसी वजह से उसके ऊपर सब के सब लोग हंसते हैं भाई कि 0% कौन करता है यार, मैथ का टेस्ट थोड़ी ना है। वेल एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर ये सूट पहनकर उन्हें काइजू को मारने जाना था एंड अगर वो काइजू किसी व्यक्ति के ऊपर हमला करता है ना तो सूट के अंदर एक प्रोटेक्शन शील्ड को एक्टिवेट कर दिया जाएगा उसकी जान बचाने के लिए। लेकिन अगर वो शील्ड एक्टिवेट करने की नौबत आई तो वो व्यक्ति ऑटोमेटिकली फेल हो जाएगा। वेल वो सबके सब लोग अपने सूट पहनकर रेडी हो जाते हैं एंड वो सब के सब को छोड़ दिया जाता है काइजू के बीच में। एंड उसी टाइम जो हेड होता है ना सेकंड एग्जाम का, वो बोलता है कि वहां पर मीना भी आ चुकी है। मीना हमारे काफका की लवर है भाई। तो वो डिसाइड करता है कि वो अपने फुल पोटेंशियल से लड़ेगा, पर वो अपने सूट के पावर को यूज नहीं कर पा रहा था एंड इसी वजह से वो जो काइजू को मारने के लिए हथियार दिए गए हैं उनको भी नहीं उठा रहा था। काफका के लिए वो हथियार भी बहुत ही ज्यादा भारी थे। एंड इन एग्जाम पे नजर रखने के लिए बहुत सारे ड्रोन्स भी लगाए गए हैं जो कि हर एक व्यक्ति को ट्रैक कर रहे हैं एंड उनके एक्शंस को मॉनिटर कर रहे हैं। एंड उन ड्रोन्स को देखकर काफका सोचता है कि ये ड्रोन क्यों लगाए गए हैं, अगर इनको परफॉर्मेंस ही ट्रैक करनी थी तो ये तो हमारे सूट से भी कर सकते थे। फिर उसको रियलाइज होता है कि यहाँ पर वो सिर्फ फिजिकल पावर को एनालाइज नहीं कर रहे हैं, वो तुम किस तरीके से सोचते हो वो सब चीजों को भी एनालाइज कर रहे हैं। तो उसके बाद वो सिर्फ छोटी गन लेकर चल देता है काइजूस को मारने। थोड़ी दूर जाकर उसको एक ग्रुप मिलता है जो कि एक योंजू को मारने की कोशिश कर रहे थे। इस तरह के योंजू को काफका पहले ट्रीट कर चुका है अपने डिस्पोजल वाली कंपनी में। तो उसके इसके सारे के सारी खामियां पता है, उसको वीक पॉइंट्स भी पता है। वो एक स्टन ग्रेनेड उठाता है एंड योंजू के मुंह पे देके मारता है एंड उससे जो योंजू होता है ना वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। फिर वो सबको बता दे कि ये वाला जो योंजू है ना इसको मैं पहले ट्रीट कर चुका हूँ, मैंने इसके जो ईयर्स है ना उसकी जो हियरिंग पावर है वो बहुत ज्यादा है, इसलिए मैंने जब स्टन ग्रेनेड भेजा है ना उसकी वजह से ये बहुत ज्यादा कमजोर हो चुका है। एंड फिर वो जो पहले वाला ग्रुप था जो कि उस योंजू को मारने की कोशिश कर रहा था वो उसको बताता है कि इस योंजू के पेट पर मारो क्योंकि उसका पेट जो है वो इसका वीक पॉइंट है। एंड वो ऐसा ही करते हैं, ऐसा करने से वो जो योंजू होता है वो मर जाता है। उसके बाद रेनू एंड काफका आगे बढ़ जाते हैं किसी और योंजू को ढूंढने के लिए, लेकिन इसी बीच में एक योंजू काफका के ऊपर अटैक कर देता है। वो बहुत जोर से उसके ऊपर हिट करता है जिससे कि काफका बहुत दूर जाकर गिरता है। एंड इसी अटैक के अंदर काफका बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो जाता है, उसके हाथ पैर टूट जाते हैं, उसके लिम्स भी टूट जाते हैं। एंड जो इनके एक्शंस को मॉनिटर कर रहे थे वो डिसाइड करते हैं कि हमें शायद से काफका की प्रोटेक्शन शील्ड्स को एक्टिवेट कर देना चाहिए। एंड उसी बीच में काफका ये भी सोचता है कि मीना भाई मुझे देख रही है एंड मैं ऐसा लाचार जमीन पे पड़ा हूं। एंड उसी टाइम पर आ जाती है किकोरू। किकोरू आकर उस योंजू को मार देती है एंड काफका की जान बचा लेती है। एंड वो उस योंजू को मारने के बाद आगे चले जाते हैं किसी और योंजू को मारने के लिए। लेकिन जो एग्जामिनर होते हैं वो ये डिसाइड करते हैं क्योंकि काफका के हाथ पैर टूट गए हैं तो वो आगे नहीं लड़ पाएगा, तो इसलिए हमें शायद से इसको डिस्क्वालीफाई करना ही होगा। लेकिन तभी हमारा काफका बहुत ही ज्यादा मोटिवेट हो जाता है मीना से भी एंड भाई साहब उसको किकारू भी दिख चुकी है एंड वो उससे भी कम्पीट करना चाहता है। एंड इसी मोटिवेशन के चक्कर में वो अपनी लिमिट्स को पुश पास कर देता है एंड वो 0% से पहुंच जाता है 0.01% पर। एंड वो जोर से चिल्लाकर ये बोलता है कि वो कभी भी गिव अप नहीं करेगा। एंड इसी के साथ हमारा एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। वेल अगर आप चाहते हो कि मैं kaiju number 8 की मांगा को कवर करूं तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। सायोनारा, जय हिंद, जय भारत।